हेलो गाइस तो आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। तो आज हम फिर से कंटिन्यू करने वाले हैं हमारा बी डबल ई का यूनिट नंबर टू जिसका नाम है एसी सर्किट्स और ये आते आते हम उसका ट्वेल्थ लेक्चर है। इससे पहले का हम इलेवेंथ लेक्चर एक बार वाइंड अप कर लेते हैं। इलेवेंथ लेक्चर में हमने parallel circuit में resonance कैसे होता है RLC circuit में, वो देखा था। सबसे पहले हमने उसकी एक सर्किट डायग्राम ड्रॉ की थी, उसके बाद उसमें से दो ब्रांच निकल रही थी। फ़र्स्ट ब्रांच में था जो हमारा इंडक्टर में से करंट फ्लो हो रहा था और हमारे सेकंड ब्रांच थी जिसमें हमारा कैपेसिटर में से करंट फ्लो कर रहा था। उसके बाद हमने उसका फेजर डायग्राम देखा था और उसके फेजर डायग्राम ने हमने दो कंपोनेंट लिया था। एक कंपोनेंट था जो कि था एक्स एक्सिस पे और दूसरा कंपोनेंट था जो कि था वाई एक्सिस पे। इज इट क्लियर? उसके बाद हमें उसका एक resonance फ्रीक्वेंसी पे एक फॉर्मूला मिला था जो कि था I C equal to I L sine phi. Okay, उसके बाद हमने उसका इम्पीडेंस ट्रायंगल देखा था और उसके इम्पीडेंस ट्रायंगल पे से हमने I C equal to I L sine phi में वैल्यू पुट की थी और उसके बाद हमें उसकी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का एक फॉर्मूला मिला था जो कि था one upon two pi under root one upon L C minus R square minus L square. Okay, उसके बाद उसमें एक क्यू फैक्टर, उसका जो मेन पार्ट था वो आया था और parallel circuit में क्यू फैक्टर यूज़ होता है क्योंकि करंट मैग्नीफिकेशन के लिए, तो उसका फॉर्मूला भी हमने क्या फाइंड किया था और वो हमने, मैंने बोला भी था उधर कि हमारे parallel circuit और series circuit दोनों का क्यू फैक्टर का फॉर्मूला दोनों का सेम ही है। ओके, चलिए तो नेक्स्ट, तो ये हमारा ट्वेल्थ लेक्चर में जाते हैं। जो हमारा ट्वेल्थ लेक्चर का आप नाम देख सकते हैं, comparison between series and parallel circuit. Okay, series और parallel circuit जो हमारा टेंथ और इलेवेंथ लेक्चर था उन दोनों का हम कंपैरिजन करेंगे। ये भी बहुत बार gtu में पूछा जाता है, तो चलिए उसकी कंपैरिजन देख लेते हैं। तो चलिए, तो उसके कंपैरिजन में ये हमारा एक साइड series circuit है और दूसरी साइड parallel circuit है। ओके, तो इधर दोनों के रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का मैंने आ, क्या रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला अभी मैंने आपको ये तो अभी ही बोला और ये आपको याद ही होगा। ओके, दोनों की रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है कि हमारा series circuit में था तो उसमें रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी कितनी थी, one upon two pi under root L C, और इधर रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी कितनी है, one upon two pi of under root one upon L C minus R square upon L square. Okay, दोनों में पावर फैक्टर तो सेम ही होता है, दोनों में unity unity means one one दोनों में पावर फैक्टर होता है, वो भी मैंने आपको दिखाया था लेक्चर में। फिर वो नेचर ऑफ सर्किट, दोनों सर्किट कैसे होती है, रेजिस्टिव सर्किट होती है। ओके, दोनों सर्किट का नेचर कैसा होता है, रेजिस्टिव होता है। इज इट क्लियर? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा दोनों का क्यू फैक्टर, तो वो भी मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि दोनों के क्यू फैक्टर सेम ही होते हैं, one upon R under root L C, okay. फिर मैंने अभी आपको बताया, ये तो सभी भी हमने किया ही हुआ है यहाँ, तो फिर भी एक बार देख लेते हैं क्योंकि ये बहुत पूछा जाता है। मैग्निफिकेशन ऑफ resonance, resonance हमारे सी-, series circuit में मैग्निफिकेशन क्या होता है, तो वोल्टेज होता है, और हमारी parallel circuit में मैग्निफिकेशन क्या होता है, करंट का होता है। Is it clear? चलिए नेक्स्ट, तो सिक्स्थ पॉइंट है हमारा करंट, तो इसमें से मैक्सिमम करंट फ्लो करता है, okay. Maximum current I equal to V upon R, ये अपना ओहम लॉ ही है, ओके। और इसमें मिनिमम करंट, क्योंकि इसमें दो क्या है, ऐसे दो रास्ते पड़ जाते हैं ना, ये हमारा इसमें तो क्या है पूरी एक सर्किट में ही करंट फ्लो हो जाता है, नहीं इसमें तो पहली ब्रांच में से भी करंट फ्लो कर रहा है, सेकंड ब्रांच में से भी करंट फ्लो कर रहा है, ओके, इसीलिए। और वो करंट कितना है, V equal I equal to V upon L upon R C, okay. फिर इम्पीडेंस, तो इम्पीडेंस इधर तो ये हमने फाइंड भी किया था, मिनिमम होता है इधर Z equal to R, okay. और इधर कितना होता है इम्पीडेंस मैक्सिमम, मीन्स कह सकते हैं हम कि करंट और इम्पीडेंस एक बीजे एक दूसरे के क्या होता है, प्रोपोर्शनल में नहीं होते, कैसा होता है, ऑपोजिट में होता है, मीन्स ओके। उसे क्या बोलते हैं मुझे माइंड में आ नहीं रहा, आ, बाद में आपको बता दूंगा। तो उसमें ये अपोजिट में होता है कि एक बढ़ेगा तो एक घटेगा। Is it clear? चलिए नेक्स्ट है, उसका हम इम्पीडेंस देख लेते हैं, Z equal to one upon R C. Next है हमारी टाइप ऑफ सर्किट्स, तो ये हमारी जो series circuit होती है वो एक्सेप्टर होती है और ये टाइप होती है वो रिजेक्टर होती है, ओके। फिर नाइन्थ पॉइंट देख लेते हैं, चलिए। तो नाइन्थ पॉइंट है कि जब हमारी फ्रीक्वेंसी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होगी तो हमारी सर्किट कौन सी होगी, इंडक्टिव सर्किट होगी, ओके। हमें ये दोनों हमारे, तो उसके अपोजिट ये कौन सी कैपेसिटिव सर्किट होगी, जब उसकी फ्रीक्वेंसी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होगी। हमें कोई भी एक भी एक ही याद रखना है कि लाइक कि हमारी फ्रीक्वेंसी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के ज़्यादा होगी तब हमारी series में इंडक्टर इंडक्टिव सर्किट होगी, और उसका उल्टा कर देने का तो इधर कैपेसिटिव आ जाएगी। और फिर अगर हमारी फ्रीक्वेंसी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से कम हुई तो हमारी कैपेसिटिव सर्किट होगी इन series, ओके। और इधर इंडक्टिव, तो हम कोई भी एक का याद रख लेंगे तो उसका ऑपोजिट हम दूसरा बना सकते हैं। Is it clear? चलिए इलेवंथ पॉइंट क्या होता है, इफेक्टिव इम्पीडेंस, ओके। अभी इम्पीडेंस हमने देखा ही जेड इक्वल टू आर, और इधर भी effective impedance equal to one upon R C, okay. और एप्लीकेशन भी देख लेते हैं कि हमारी जो series circuit में resonance होता है उसका ये काम यूज़ करता है, तो रेडियो में हम इसे यूज़ करते हैं। ट्यूनिंग सर्किट में वो आपको आगे बताएंगे क्या होता है ट्यूनिंग सर्किट, वो भी हमें आगे आएगा ही। तो ट्यूनिंग सर्किट में यूज़ होता है। फिर इधर हमारी जो parallel है उसे कहाँ हम यूज़ करते थे, तो क्या इम्पीडेंस मल्टीप्लायर में, इम्पीडेंस को मल्टीप्लाई करने में यूज़ करते हैं। फिर फिल्टर्स भी हमारे अगले अगले लेक्चर्स में कंडक्ट होने वाला है, ओके। तो ये था हमारा comparison between series and parallel circuit में resonance के होता है तभी series और parallel circuit कैसे सब बना करती है और रिएक्ट करती है, वो हमारी ये कंपैरिजन थी, ओके।
फिर अभी मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि मैं रिएक्टेंस और ये सब के बारे में आपको बताऊंगा, तो वो शुरू करते हैं। तो इधर आप देख सकते हैं कि इंडक्टर, इंडक्टिव रिएक्टेंस, रिएक्टेंस क्या होता है वो मैंने आपको वो, बो, बोला नहीं था अब तक, तो रिएक्टेंस देख लेते हैं। तो इंडक्टर में होगा मीन्स एक्सएल होगा, ओके, वो तो हमें पता ही है। तो उसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो डेफिनेशन क्या कहती है, resistance offer by inductance, it is a call inductive reactance. Means कि हमारा जो इंडक्टर है उसके द्वारा जो रेजिस्टेंस हमें ऑफर किया जाता है पूरी सर्किट में, उसे क्या बोलते हैं, inducting resistance, reactance by mistake reactance, okay. ये सिंपल ही था, हम खाली कुछ भी ले रहे थे उसे, और सिर्फ क्या है रेजिस्टेंस ऑफर करता है हमारे जो भी इंडक्टर सर्किट में, उसे क्या बोलते हैं हम, इंडक्टिव रिएक्टेंस, ओके। उसका फॉर्मूला तो हर बार की तरह आपको पता ही है, two pi F L, okay, omega L था बट ओमेगा की जगह टू पाई एफ ले लिया, और इधर टू है, पाई है और एल है, वो सारे कांस्टेंट होंगे। तो हमारी जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है वो किसके प्रोपोर्शनल में होगी, वो प्रोपोर्शनल में होगी फ्रीक्वेंसी के, ओके। डायरेक्ट, तो इधर भी हमने वही लिखा है कि XL is directly proportional to frequency, okay. इसके बाद कैपेसिटिव रिएक्टेंस आप सोच सकते हैं क्या होगा, एग्जैक्टली राइट, कि हमारा कैपेसिटर्स के द्वारा जो रेजिस्टेंस प्रोवाइड ऑफर किया जाएगा सर्किट में, उसे क्या बोलेंगे हम, कैपेसिटिव रिएक्टेंस।
तो ये था हमारा नेट रेजिस्टेंस। और चलिए उसके बाद का देख लेते हैं। तो उसके बाद का है।
उसे एक्स सी से डिनोट किया जाता है। उसका फॉर्मूला आप सोच लीजिए पहले, दो मिनट सोच लिया, ठीक है, आपने सही सोचा होगा। वन अपॉन ओमेगा सी उसका होगा, okay, one upon omega C और ओमेगा की जगह हमने क्या पुट कर दिया, टू पाई एफ, ओके। तो इधर भी ये टू पाई और सी वो सारे क्या है, कांस्टेंट है, तो ये फ्रीक्वेंसी के प्रोपोर्शनल में नहीं है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं, नहीं है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में। हाँ, तो जो ये हमें बढ़िया नहीं आ रहा था, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ओके। तो ये इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, देख सकते हैं। तो ये ये बढ़ेगा तो ये घटेगा, मीन्स ओके, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, वो हमने लिख दिया। और इसका हमें अगर ग्राफ फाइंड करने जाएंगे ना तो री, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला मिलेगा, ओके। रेक्टेंग हाइपरबोला तो आपने देखा ही होगा, ऐसा होता है ये, मीन्स ऐसा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला मिलेगा, ओके। चलिए नेक्स्ट, ये हमारी दो लास्ट है डेफिनेशन, वो भी देख सकते हैं। Net reactance means, net means आखिरी का जो भी होगा वो भी हमें मिलेगा। तो आखिरी में हम क्या करेंगे कि हमारा जो नेट रिएक्टेंस को हम सिर्फ एक्स से डिनोट करते हैं। तो वो हमने क्या कर दिया कि एक्सएल मीन्स कि जो हमारा इंडक्टर का रिएक्टेंस था उसमें से माइनस कर दिया हमारा कैपेसिटर का रिएक्टेंस, तो हमें क्या मिल गया, नेट रिएक्टेंस। और कभी कभार ये बड़ा होगा हमारा कैपेसिटर का रिएक्टेंस, तो उसमें से हम इंडक्टर का रिएक्टेंस माइनस कर देंगे। ओके, तो इन शॉर्ट ये दोनों में से माइनस कुछ बढ़ माइनस होके जो हमें मिलेगा वो हमारा नेट रिएक्टेंस होगा। Okay, if X is negative, X is negative for all F less than कि हमारी फ्रीक्वेंसी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से कम होगी तो हमारा एक्स मीन्स नेट रेजिस्ट रेजिस्टेंस कैसा होगा, हम्म, तो हमारा नेट रेजिस्टेंस होगा नेगेटिव, और हमारी फ्रीक्वेंसी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से अगर ज़्यादा होगी तो हमारा एक्स कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। नेक्स्ट है हमारा इम्पीडेंस। तो resistor resistance offer by circuit, जो हमारा सर्किट के द्वारा, हमारा कोई भी कंपोनेंट के द्वारा नहीं हो रहा। अभी हमने देखा रिएक्टेंस था, तो ये इंडक्टिव रिएक्टेंस क्या था कि हमारा एक कंपोनेंट है जिसका नाम इंडक्टर है, उसके द्वारा जो हमारा रेजिस्टेंस ऑफर होता है इसके इंडक्टेंस रेजिस्ट रिएक्टेंस कहते हैं। ओके, वैसे ही हमारा जैसे कि हमारा कैपेसिटर है, तो कैपेसिटर के द्वारा जो भी हमारा रेजिस्टर ऑफर किया जाता है सर्किट में उसे क्या बोलते हैं, हम कैपेसिटिव रिएक्टेंस बोलते हैं। वैसे ही हमारा इम्पीडेंस किसे बोलता है कि जो रेजिस्टेंस ऑफर किया जाता है सर्किट में, रेजिस्टेंस जो पूरा रेजिस्टेंस जिसे हम ऑफर करते हैं सर्किट को, तो उसे हम रिएक्टेंस इम्पीडेंस बोलते हैं। ये किसी कंपोनेंट के द्वारा नहीं होता। ओके, तो उसका ये फॉर्मूला भी है। Okay, Z equal to under root R square plus X L minus X C whole square. Okay, तो आई होप ये आपको पूरा लेक्चर समझ आ गया होगा। आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हमारा मेल आईडी भी कम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उस उस पर मेल करके भी आप अपना डाउट कह सकते हैं हमें। और हमने आपको पूरा पढ़ा है, वो पीडीएफ के टाइप में आपको हमारी telegram channel में मिल जाएगा। और मैं और थोड़े ये पूरे जो हमने चैप्टर पढ़ा उसमें जो मेन मेन सारे जो भी फॉर्मूला है ना उसकी मैं एक पीडीएफ भी हमारे telegram channel में डाल दूंगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए कि वो हम सम्स करेंगे ना तभी वो बहुत ही यूज़फुल होगी। तो थैंक यू आपको पूरा वीडियो देखने के लिए, और प्लीज़ वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक कर दीजिए, और please hit the subscribe button to get a latest notification of our every new video. Okay, and thank you.